जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं हूं Narendra Agarwal और आप देख रहे हैं Narendra Agarwal यूट्यूब channel. तो आज इस वीडियो में हम आपको एक बड़े ही अद्भुत रत्न के बारे में जानकारी शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो आगे देखने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है, यह वीडियो केवल उन लोगों के लिए है जो ज्योतिष और राशि रत्नों में यानी कि जेम स्टोन पर विश्वास करते हैं। प्रकृति ने हमें कई विशेष पत्थर प्रदान किए हैं जिन्हें हम रत्न कहते हैं। वैसे रत्न कहने को तो पत्थर है, लेकिन ये काफ़ी बेशकीमती होते हैं। आदिकाल से ही मनुष्य ने रत्नों के प्रभाव को जान लिया था। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि, राहु और केतु ये तीनों ही ग्रह बहुत ही क्रूर ग्रह और भयंकर ग्रह है और ग्रह दशाएं सभी को प्रभावित करती है। जी हाँ, आप ग्रहों के इफेक्ट से, ग्रह के प्रभाव से कभी बच नहीं सकते हैं, क्योंकि ग्रहों के इफेक्ट को कभी भी समाप्त नहीं किया जा सकता है। मगर कुछ उपाय करके आप राहत जरूर पा सकते हैं। जैसे कि समझने के लिए अभी जून का समय चल रहा है और भयंकर गर्मी का समय है। दिन में बहुत तेज धूप रहती है और अब आपको किसी कार्य से बाहर जाना है तो आप सूर्य की गर्मी को, सूर्य के ताप को कम तो नहीं कर सकते, मगर मगर आपने एक उपाय किया, अपने साथ में एक छाता लिया और अब आप इस उपाय से धूप से कुछ राहत पा सकते हैं। यानी कि आपने एक उपाय किया, आपने एक छाता लिया और अपने लिए सूर्य के ताप को कुछ कम कर लिया। जी हाँ, ये उपाय आपने अपने लिए किया है तो केवल आपको ही फ़ायदा मिलेगा इसका, क्योंकि छतरी लगाने से सूर्य की तपस, सूर्य का ताप सभी के लिए कम नहीं होता है। ठीक उसी तरह से रत्न धारण करने पर ये रत्न केवल आपके लिए कार्य करते हैं। सूर्य का ताप अभी भी सभी के लिए वैसा ही है, बस फ़ायदा केवल उसे ही मिलता है जो कुछ उपाय कर लेता है। तो कुंडली में शनि, राहु, केतु के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए अक्सर लोग ज्योतिष की सलाह से उस ग्रह से संबंधित रत्न को धारण करते हैं, जैसे कि शनि का रत्न नीलम होता है। लेकिन क्या हो एक ही रत्न में इन तीनों ग्रहों के बुरे प्रभाव कम हो जाए, और वो भी काफ़ी कम कीमत में, क्योंकि नीलम काफ़ी महंगा रत्न होता है, हर एक व्यक्ति धारण नहीं कर पाता है। तो ऐसी स्थिति में आप lajwart को धारण कर सकते हैं। जी हाँ, lajwart एक ऐसा रत्न है जो शनि, राहु और केतु तीनों के ही बुरे प्रभावों को एक साथ कम कर देता है। वैसे lajwart नीलम रत्न का उपरत्न माना गया है, यानी आप इसे नीलम के स्थान पर धारण कर सकते हैं, क्योंकि नीलम काफ़ी महंगा होता है, तो आप lajwart नीलम के स्थान पर धारण कर सकते हैं। लेकिन ऐसा मत सोचिए कि ये कम कीमत का है तो इसका प्रभाव, जी नहीं, lajwart बहुत ही प्रभावशाली और चमत्कारी रत्न है।
इस रत्न को धारण करने से बहुत सारे फायदे मिलते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको lajwart के fayde, lajwart के नुकसान, कैसे आप lajwart को धारण कर सकते हैं, किसे इसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए, सारी जानकारी आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, कहीं ना कहीं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, lajwart बहुत ही प्रभावशाली रत्न है। इस रत्न को धारण करते ही ये व्यक्ति को ऊर्जावान बनाने लगता है। जी हाँ, एनर्जेटिक कर देता है व्यक्ति को। उस व्यक्ति के विचारों में सकारात्मकता आने लगती है। अभी तक वो नकारात्मक बातें सोच रहा था हर चीज़ को लेकर के, नहीं ऐसा कैसे होगा, ये तो खराब होगा, सब चीज़ें ख़त्म। उसके विचारों में सकारात्मकताएं आने लगती है। यानी यह रत्न सीधे सीधे तौर पर मानसिक स्वास्थ्य को काफ़ी प्रभावित करता है और ना केवल मानसिक स्वास्थ्य बल्कि शारीरिक रूप से भी व्यक्ति के जीवन में ये काफ़ी सुधार लेकर आता है। ये रत्न डायबिटीज़ और मानसिक रोगों में किसी इंजेक्शन की तरह काम करता है, किसी दवा की तरह काम करता है। जिन लोगों में एकाग्रता की कमी होती है, जिनका ध्यान बार बार भटकता है, उन्हें lajwart जरूर से पहनना चाहिए। जो लोग खुद को किसी के सामने अभिव्यक्त नहीं कर पाते हैं, किसी के सामने बोल नहीं पाते हैं कि उनमें क्या कला है, वो समझा नहीं पाते हैं, उन्हें भी ये रत्न धारण करना चाहिए। उनसे इससे उनका मनोबल बढ़ता है। lajwart में बहुत सारे औषधीय गुण हैं। इस रत्न को धारण करने मात्र से पित्तजनित रोग, बवासीर, गुर्दे के रोग, यहाँ तक कि पथरी आदि भी ठीक हो सकती है। खासकर हृदय रोगों के लिए पीलिया हो जाने पर और चर्म रोगों में इसे बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली माना गया है। ऐसे छोटे बच्चों को जो बात बात पर डर जाते हैं, रातों में चमक चमक कर उठ जाते हैं, उन्हें lajwart जरूर से पहनाना चाहिए। ऐसा करने से उन्हें डर और घबराहट नहीं होती है। और ये रत्न बच्चों को गले में पहनाया जाता है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिए। आप लोकेट में पहना सकते हैं। तो lajwart का रंग गहरा नीला होता है, जैसा कि नीलम का होता है। क्योंकि ये नीलम का उपरत्न है इसलिए इसका रंग भी गहरा नीला होता है, जैसा कि मोर की गर्दन पर नीला रंग होता है उस तरह का रंग होता है। चलिए lajwart धारण करने से क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, क्या क्या लाभ हो सकते हैं, इसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले ये रत्न उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है जिनकी कुंडली में शनि, राहु और केतु अशुभ फल दे रहे हैं। क्योंकि lajward pathar इन तीनों ही ग्रह यानी कि न्याय के देवता शनि, छाया ग्रह राहु और केतु के बुरे प्रभावों को समाप्त करता है। जी हाँ, कुंडली के दोषों को समाप्त करता है। इसके प्रभाव से इसे पहनने वाले का दुर्घटना से भी बचाव हो जाता है और ऐसे व्यक्ति की अकाल मृत्यु होती है तो वो भी टल जाती है। पितृदोष होने पर नौकरी या व्यापार में परेशानी आ रही है या राहु की वजह से पितृदोष है तो इस रत्न को धारण करने से काफ़ी फायदा मिलता है, पितृदोषों में काफ़ी कमी हो जाती है। यदि घर में बार बार नुकसान हो रहा है, घर में बरकत नहीं हो रही है, लगातार धन की हानि हो रही है, रिस रहा है, इनकम होती है लेकिन बचत नहीं होती है, जो आता है चला जाता है, बार बार नुकसान होता ही रहता है, तो lajwart ऐसी धन हानि से बचाता है। घर में बरकत नहीं रहती है, सदस्यों में तनाव डिप्रेशन रहता है, तो lajwart की माला घर की पश्चिम दिशा में लटका लेनी चाहिए। जी हाँ, lajwart की माला, एक lajwart नहीं पूरी lajwart की माला लटकानी है। जैसा कि पहले बताया गया है कि ये रत्न मानसिक स्तर को सही करता है, मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ाता है। तो ऐसे लोग जो कि डिप्रेशन के शिकार हैं, डिप्रेशन में चल रहे हैं, उन्हें lajwart ज़रूर से पहनना चाहिए। जिनका काम ऐसा है कि जो लगातार मानसिक तनाव देता है उन्हें उन्हें lajwart ज़रूर से पहनना चाहिए, क्योंकि lajwart सीधे सीधे तौर पर मानसिक तनाव को काफ़ी कम करने में मदद करता है। हालांकि lajwart को शनि का उपरत्न माना गया है और धनु राशि के लोग इस रत्न को धारण कर सकते हैं और करना चाहिए उन्हें। लेकिन यदि किसी और राशि का व्यक्ति है जिनकी कुंडली में शनि दोष चल रहे हैं तो आप भी उसे धारण कर सकते हैं। जिन लोगों के कुंडली में केतु या राहु की महादशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, ऐसे लोगों को भी ये रत्न पहनने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। इन ग्रहों के बुरे प्रभाव काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं और व्यक्ति एक अच्छा साधारण जीवन जी पाता है। चलिए बात करते हैं कि lajwart किसे धारण नहीं करना चाहिए और कैसे इसे धारण करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि lajwart को कैसे धारण करें, कैसे पहनें। देखिए, किसी भी रत्न को पहनने से पहले उसे अभिमंत्रित करना यानी कि एक्टिवेट करना जरूरी होता है। तो lajwart को भी आप एक्टिवेट करके ही पहनिए। lajwart को आप अंगूठी में पहन सकते हैं या फिर लॉकेट में भी धारण कर सकते हैं। यदि आप गले में पहनना चाहते हैं तो लॉकेट में धारण कर सकते हैं। बच्चों को लॉकेट में धारण कराते हैं। इस रत्न को पंच धातु में पहना जाता है, तो ये भी समस्या नहीं कि चांदी और सोना ही चाहिए, आप पंच धातु में पहन सकते हैं। पंच धातु की अंगूठी बहुत ज़्यादा महंगी नहीं होती है। अब चूंकि यह नीलम का उपरत्न माना गया है, इसलिए इस रत्न को शनिवार के दिन धारण किया जाना शुभ माना गया है। तो lajwart को आपको शनिवार के दिन धारण करना है। lajwart को सीधे हाथ की मध्यमा अंगुली में धारण करना होता है, तो मध्यमा अंगुली में धारण करना है। इस रत्न को धारण करने से पहले रत्न की अंगूठी या लॉकेट को एक्टिवेट करना बहुत ज़रूरी है। तो एक्टिवेट कैसे करें, अब आप ये भी पूछेंगे, तो चलिए ये भी समझ लीजिए। तो शनिवार के दिन आपको ये कार्य करना है। शनिवार को सुबह इस रत्न की अंगूठी को या लॉकेट को जो भी आपने बनवाया है उसे आपको सरसों के तेल में या तिल के तेल में डुबो कर रख देना है। एक कटोरी में ले लीजिए थोड़ा तेल और उसमें डुबो दीजिए, पूरा डूब जाना चाहिए। शाम को लगभग सूर्यास्त से दो घंटे पहले आप इसे तेल में से निकाल लीजिए और नीले रंग के रुमाल पर रख देना है। इसे आपको नीले रंग के रुमाल पर रख दीजिए और फिर ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनै नमः, इस मंत्र की तीन माला जाप करनी है। मंत्र आपको स्क्रीन पर भी दिखाया जा रहा है, इस मंत्र को आप लिख लीजिए। तीन माला यानी कि एक सौ आठ मणियों की माला होती है, एक सौ आठ बार जाप करके तीन बार इसको दोहराना है, यानी कि लगभग तीन सौ चौबीस बार आपको इस मंत्र का जाप करना है। इसके बाद में धूप नैवेद्य आदि से इसकी पूजा करिए, शनिदेव का ध्यान लगाइए और फिर आप इस रत्न को धारण कर लीजिए। बात करते हैं कि इस रत्न को किसे नहीं पहनना चाहिए, तो इस रत्न को मोती, पुखराज, माणिक्य या मूंगा के साथ नहीं पहना जाता है। यदि आपने इनमें से कोई भी रत्न पहले से धारण किया हुआ है तो आपको इस रत्न को धारण करने की आवश्यकता नहीं है। आप इस रत्न को मोती, पुखराज, माणिक्य या मूंगा के साथ मत पहनिए। lajwart की कीमत क्या है ये भी आपको बता देते हैं। lajward रत्न काफ़ी सस्ता होता है। आठ कैरेट तक का रत्न आपको कम से कम धारण करना चाहिए, इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम से कम आठ कैरेट का ज़रूर होना चाहिए। और लगभग पाँच सौ रुपये में आपको आठ कैरेट तक का ये रत्न आसानी से मिल जाता है। बहुत अच्छी गुणवत्ता हो, बहुत अच्छी क्वालिटी हो तो आप एक हज़ार रुपये या बारह सौ रुपये तक भी ये रत्न ले सकते हैं। यानी कि ये बहुत कोई महंगा रत्न नहीं है, मगर इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। अब समस्या यह है कि रत्न कहाँ से ख़रीदें, तो आप अपने स्थानीय बाज़ार में चेक कर लीजिए, जो लोग जेम स्टोन्स रखते हैं उनसे आप बात कर लीजिए। अगर कोई विश्वसनीय व्यक्ति मिलता है तो आप उससे ख़रीद सकते हैं, और नहीं तो ऑनलाइन बाज़ार पर भी सभी प्रकार के रत्न आसानी से मिल जाते हैं। तो यदि आप ऑनलाइन बाज़ार से lajwart ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हम एक लिंक छोड़ रहे हैं, जहां से आप lajwart को ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। तो आप उस लिंक को भी ज़रूर से चेक कर लीजिए, हो सकता है कि आपको सस्ता में मिल जाए, फ़ायदे में मिल जाए। लेकिन ऑनलाइन ख़रीदने से पहले एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखिए, जब भी आप कोई सामग्री ऑनलाइन बाज़ार से ख़रीदें तो नीचे रिव्यूज़ ज़रूर से देखें, जिन लोगों ने पहले ख़रीदे हैं उनके क्या रिव्यू हैं, क्योंकि सेलर होते हैं अलग अलग, कुछ चीटिंग भी कर सकते हैं। वैसे अब चीटिंग इतनी नहीं है, आसानी से आपको सही चीज़ मिल जाती है, नहीं तो रिटर्न की सुविधा तो होती ही होती है। खासकर अमेज़ॉन पर रिटर्न की सुविधा बहुत अच्छी है। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में उस लिंक को चेक कर लीजिए यदि आप ऑनलाइन बाज़ार से ख़रीदना चाहते हैं। तो बस इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं दोस्तों। यह वीडियो, यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो कृपया लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए, और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर क्योंकि इस चैनल पर हम लेकर आते हैं आपके लिए तरह तरह की धार्मिक जानकारियाँ, होम रेमेडीज, होम टिप्स और टेक्निकल नॉलेज। तो सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नए वीडियोस के अपलोड्स लगातार निरंतर मिलते रहेगी। तो अभी सब्सक्राइब के लाल बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त Narendra Agarwal फिर मिलूंगा। तब तक के लिए stay healthy, stay happy. Thank you for watching my video. Thanks. जय श्री राम, जय हनुमान।